अच्छा समय आने से पहले तुलसी का पौधा देता है। यह संकेत हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे को बेहद ही पवित्र माना गया है। कहा जाता है, माँ लक्ष्मी के स्वरूप में पूजा जाने वाला तुलसी का पौधा जिस घर में लगा होता है, उस घर में कभी धन धान्य की कमी नहीं रहती, वहाँ सुख शांति बनी रहती है। तो वहीं वास्तुशास्त्र में भी इसे मान्यता प्राप्त है, उसमें बताया गया है, इसे घर में रखने से बाहर रहने वाले लोगों को कई तरह के लाभ होते हैं, और वहीं तुलसी के पौधे की अगर ठीक से देखभाल नहीं की जाए तो इसके हानिकारक परिणाम हो सकते हैं। मान्यता है कि जो भी मनुष्य नियमित रूप से तुलसी माता की पूजा करता है, उसके घर में हमेशा देवी लक्ष्मी का वास होता है। तो वही शास्त्रों के अनुसार तुलसी का पौधा भविष्य में होने वाली घटनाओं का संकेत भी देता है। जी हाँ, तुलसी अच्छा व बुरा समय आने का संकेत हमें पहले ही दे देती है, जो मनुष्य को भविष्य में होने वाली घटनाओं के बारे में सूचित करती है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि तुलसी का पौधा अच्छा समय और बुरा समय आने से पहले कौन से संकेत देता है। लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि कृष्ण भगवान का आशीर्वाद आप पर बना रहे तो इस वीडियो को एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा जरूर लिखें। तो चलिए जानते हैं तुलसी के उन संकेतों के बारे में। नंबर एक, आपने कई बार ध्यान दिया होगा कि घर में लगा तुलसी का पौधा अचानक सूखने लगता है। कई कोशिशों के बाद भी नियमित जल देने के बावजूद भी तुलसी का पौधा सूखने लगता है। बता दें कि शास्त्रों के अनुसार तुलसी का सूखना इस बात का संकेत देता है कि आपके घर में नकारात्मक शक्तियों का वास है, घर में कोई बड़ा संकट आने वाला है, जिसका संकेत तुलसी के पौधे से मिलता है। इतना कि नहीं, तुलसी का पौधा सूखना इस बात का भी संकेत देता है कि जल्द ही आपके घर में धन का नाश होने वाला है। तो ऐसे में तुलसी के पौधे को कभी भी सूखने नहीं देना चाहिए। नंबर दो, जब तुलसी के पास छोटे छोटे हरे पौधे उगने लगे तो इसे शुभ शकुन माना गया है। यह संकेत इस बात की ओर इशारा करता है कि आपके घर जल्द ही खुशियों का आगमन होगा, आपके व्यापार में तरक्की होने वाली है। इतना ही नहीं, यह इस बात की तरफ भी इशारा करता है कि आपके घर जल्द मां लक्ष्मी का वास होगा, वह साथ ही साथ धन लाभ होगा और घर में सुख शांति बनी रहेगी। नंबर तीन, अगर तुलसी के हरे भरे पत्ते अचानक टूटकर अपने आप गिरने लगे, पीले पत्तों का गिरना प्राकृतिक है, लेकिन तुलसी के हरे भरे पत्ते गिरने लगे तो इसे अशुभ माना गया है, तो आपके घर में क्लेश व बंटवारे जैसी मुश्किलें आ सकती हैं।
पारिवारिक सदस्यों के बीच मतभेद बढ़ सकती हैं। अगर आपको इस तरह का संकेत मिले तो इस विपत्ति से छुटकारा पाने के लिए शाम के समय तुलसी पौधे के समीप घी का दीपक अवश्य जलाएं। नंबर चार, बताते चलें कि अक्सर ऐसा देखने में आता है कि कई लोग जितना बार भी तुलसी का पौधा लगाएं, वह सूख जाता है और घर में तुलसी का पौधा कभी नहीं टिकता, मुरझा ही जाता है। तो यह इशारा करता है कि आपके घर बुरी व नकारात्मक शक्तियों का वास है। साथ ही साथ यह पितृदोष का भी संकेत देता है। अगर आपके साथ ऐसा होता है तो इसे कष्ट से छुटकारा पाने के लिए जरूरतमंद लोगों को दान करें और तुलसी के समीप रोज सुबह शाम घी का दीपक जलाएं और नियमित रूप से तुलसी की देखभाल करें। नंबर पाँच, आपने कई बार देखा होगा तुलसी के पौधे के पास चींटियां जमा हो जाती है। आप कितनी भी देखभाल क्यों ना करें, चींटियां मकोड़े जैसे छोटे छोटे जीव वहां अपना घर बना ही लेते हैं। लेकिन बता दें कि शकुन शास्त्र के अनुसार इसे अशुभ माना गया है। इस बात का संकेत देता है कि कोई बाहर का व्यक्ति आपके लिए विपत्ति ला सकता है। किसी अनजान व्यक्ति के कारण आपको धन का नुकसान हो सकता है। नंबर छह, जब तुलसी के पौधे पर सुंदर सुंदर चिड़िया मनमोहक कोयल आकर बैठ जाएं जिससे तुलसी खिली खिली नजर आए तो इसे बेहद ही शुभ शकुन माना गया है। इस संकेत से यह पता चलता है कि जल्द ही आपको धन लाभ होने वाला है और आपकी मनोकामना जल्द ही पूर्ण हो सकती है और आपके घर में माता लक्ष्मी का वास होने वाला है। तुलसी के पौधे पर चिड़िया का आकर बैठना धन लाभ का संकेत माना गया है। नंबर सात, तुलसी के पौधे का खूब हरा भरा रहना। यदि आपके घर में तुलसी का पौधा हमेशा खूब फलता फूलता है या अचानक हरा भरा हो गया है तो यह बेहद ही शुभ संकेत माना जाता है। यह किसी अच्छे समाचार का संकेत माना जाता है। मान्यता की जहां तुलसी हरी भरी रहती है वहां भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी दोनों की कृपा बनी रहती है। ऐसे घर में सदैव सुख समृद्धि का वास होता है। नंबर आठ, शास्त्रों के अनुसार रविवार और एकादशी के दिन तुलसी के पौधे में जल नहीं चढ़ाना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि रविवार और एकादशी के दिन तुलसी मां भगवान विष्णु के लिए निर्जला व्रत रखती है, इसलिए रविवार और एकादशी को जल चढ़ाने की मनाही है। कहते हैं कि रविवार और एकादशी के दिन तुलसी के पौधे में जल चढ़ाने से नकारात्मकता बढ़ती है और घर में दरिद्रता आती है और ऐसा करने से भगवान विष्णु और लक्ष्मी माता आपसे नाराज हो जाते हैं।
नंबर नौ, वास्तुशास्त्र के अनुसार तुलसी का पौधा कभी भी पूर्व दिशा में नहीं लगाना चाहिए। कहते हैं कि इससे घर में आर्थिक संकट पैदा होता है। तुलसी के पौधे को हमेशा उत्तर या उत्तर पूर्व दिशा में लगाना चाहिए। नंबर दस, बुध ग्रह से है तुलसी का संबंध। ज्योतिष के जानकारों का मानना है कि तुलसी का संबंध बुध ग्रह से होता है, जो कि हरियाली, घास और पेड़ पौधों का प्रतिनिधित्व करता है। कहते हैं बुध की वजह से कि तुलसी के पौधे पर फूल यानी कि मंजरी आती है। vastu में भी तुलसी का खास महत्व माना जाता है। नंबर ग्यारह, जब तुलसी पर पड़ने लगे मंजरी का बोझ, तुलसी के मंजरी पर सूखने लगे तो इसे तुरंत हटा देना चाहिए। कहते हैं तुलसी की मंजरी जब सूखने लगे तो उसे अगर ना हटाओ तो पौधे पर बोझ तो बढ़ता ही है, साथ साथ घर के मुखिया पर भी कर्ज का बोझ बढ़ता है। तुलसी की सूखी मंजरी को हटाकर या तो नदी में प्रवाहित कर देना चाहिए या फिर उसको सुखाकर तुलसी के बीज की ऐसे रख लेना चाहिए। आइए अब तुलसी के कुछ खास नियम जानते हैं। तुलसी का पौधा लगाने पर इससे जुड़े कुछ नियमों का पालन करना बेहद जरूरी है। जैसे तुलसी के पौधे को कभी भी गंदे हाथों से नहीं छूना चाहिए, न ही जूते चप्पल पहनकर तुलसी को छूना चाहिए। तुलसी का पौधा बहुत पवित्र होता है, उसे हमेशा नहा धोकर छूना चाहिए। इसके अलावा तुलसी के पौधे में कभी भी रविवार और एकादशी को जल न चढ़ाएं। इस दिन तुलसी जी भगवान विष्णु के लिए व्रत रखती हैं और जल चढ़ाने से व्रत टूट जाता है। इसके अलावा रोज शाम को तुलसी के पौधे के नीचे दीपक लगाएं। अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर ली। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।